दोस्तों NSE ने पूरी तरीके से इंडेक्स को चेंज कर दिया है। इतने बड़े बड़े ड्रास्टिक चेंज करे हैं जिस कारण से मार्केट में लगातार पेन बना हुआ है। अब लगातार पेन क्यों बना हुआ है? क्योंकि जहां पे तेजी बन रही थी वहीं पर सबसे बड़े चेंजेस हुए हैं, जिस कारण से अगर आप देखेंगे तो आज थोड़े बहुत इनफ्लो आने के कारण भी मार्केट उतना ज़्यादा खुश नहीं हो पाया। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो निफ्टी इंडेक्स में सारे बदलाव हो चुके हैं और इम्पैक्ट आपको आज और कल देखने को मिलेगा। तो ये बहुत बड़ी अपडेट है आपके लिए। एक एक शेयर के बारे में बात करूंगा क्योंकि यहाँ पे केवल बात हो रही है निफ्टी की, और आपको पता है निफ्टी ही पूरे मार्केट का एक सूचकांक है, एक इंडेक्स है जो एग्जैक्टली मार्केट को डायरेक्ट करता है कि मार्केट किधर की तरफ जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये अपडेट कहां से आप चेक कर सकते हैं, CNBC आवाज से, जो एक घंटे पहले आई है, तो जाके चेकआउट करिएगा। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो निफ्टी ने मैथडोलॉजी को चेंज किया, जिस कारण से मार्केट में आपको कल पेन भी देखने को मिला है। सेबी ने भी कुछ चेंजेस करे तो वहां पे भी आपको पेन देखने को मिल रहा है। तो NSE और देखिएगा सेबी ने साथ में जो चेंजेस करे हैं जिस कारण से मार्केट में अचानक से आपको देखिएगा चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे पूरी मैथडोलॉजी को चेंज किया गया, तो जो एक्सपेक्टेशन थे उस एक्सपेक्टेशन के हिसाब से यहाँ पे मार्केट ने देखिएगा कोई भी जो एक्सपेक्टेशन नहीं थी वो चीज़ देखी और उसके बाद रिएक्ट कर दिया। तो अगर आप देखेंगे तो आप देख सकते हो निफ्टी 50 में एक शेयर को बदला गया है, वहीं निफ्टी नेक्स्ट 50 और निफ्टी 100 में पांच पांच शेयर को बदला गया है। निफ्टी मिड कैप में 14 स्टॉक को बदला गया है, निफ्टी 500 में 34 स्टॉक को बदला गया है। अब आप समझ सकते हो ये कितने बड़े बदलाव हैं, यानी कि निफ्टी 50 में भी बदलाव है, नेक्स्ट 50 में भी बदलाव है और निफ्टी मिड कैप में भी बदलाव है। तो आप समझ सकते हैं कि ये कितनी बड़ी बात है, कितना बड़ा देखिएगा यहाँ पे चेंज है। और पूरा इंडेक्स, पूरे इंडेक्स जो है निफ्टी के वो ड्रास्टिकली चेंज हुए हैं, जिसका इंपैक्ट आपको stock market पे देखने को मिल रहा है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि कौन सा स्टॉक अब कहाँ पे है और किन स्टॉक्स को निकाले जाने के कारण उसका इंपैक्ट देखने को मिल रहा है। तो अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग इंडेक्स में बदलाव हो चुके हैं। शेयर बाजार ने आज जानकारी दी है, NSE इंडेक्स में मेंटेनेंस सब कमेटी की कल मीटिंग थी, ये आपको बताया गया था, और इसकी समीक्षा के बाद देखिएगा ये सारे बदलाव देखिएगा लागू कर दिए गए हैं और ये पूरी तरीके से एग्जीक्यूट होंगे, 28 मार्च से लागू हो जाएंगे। तो अब आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये बदलाव क्या है और ये बड़े बदलाव हैं तो इसका इंपैक्ट आपको कैसे देखने को मिलेगा।
तो अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे निफ्टी 50 इंडेक्स में एक ही चेंज हुआ है जिसका कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ा। यूपीएल चला गया और श्रीराम फाइनेंस आ गया, लेकिन कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ा। फिर इसके अलावा अगर आप देखेंगे नेक्स्ट 50 में से Adani Wilmar, Muthoot finance, PI industry, Procter and Gamble, health care, Shriram finance, Shriram finance Nifty 50 में शामिल को बाहर किया गया है। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे आप समझ सकते हो जब अडानी की बात होती है तो यहाँ पे इंपैक्ट पड़ता है। कल अडानी के शेयर्स में सबसे ज़्यादा गिरावट देखने को मिली थी, आज भी वही इंपैक्ट देखने को मिला। तो एक तरीके से जब भी अडानी से रिलेटेड कोई बात आती है तो आप समझ सकते हो। तो ये एक पहला इंपैक्ट था। फिर अगर आप देखेंगे छोटे स्टॉक अडानी पावर को और रेलवे के कुछ देखिएगा कंपनीज को शामिल किया गया है। तो अडानी आपको पता है बैंकों से रिलेट करते हैं, तो बैंकों पे इंपैक्ट आपको देखने को मिला। अडानी के शेयर्स आप देख सकते हैं पिछले तीन दिन में कितने गिरे हैं, जाके चेकआउट करिएगा। फिर अगर आप देखेंगे तो निफ्टी 500 में 34 स्टॉक बदले गए हैं। इंडेक्स से बाहर होने वाले स्टॉक में बड़े स्टॉक हैं। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो फाइजर है फार्मा से रिलेटेड, और अगर आप देखेंगे तो वी मार्ट है, और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डेल्टा कॉप है, आरती ड्रग्स है, और भी कई सारे स्टॉक हैं जो यहाँ पे बाहर का रास्ता जिन्हें दिखाया गया है। इसके अलावा वही इंडेक्स में आनंद राठी, और यहाँ पे देखिएगा चेन्नई पेट्रोलियम, जीएमडीसी और भी बहुत सारे स्टॉक्स को क्या करा गया, एंट्री दी गई है। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे सबसे बड़ी बात क्या हुई है, निफ्टी मिड कैप सिलेक्ट में वोडाफोन आइडिया को भी शामिल किया गया है, जिसकी स्थिति अभी इतनी बेटर नहीं मानी जा रही थी। फिर भी अगर आप देखेंगे तो ये सारे जो ड्रास्टिक चेंज हुए हैं मेथोडोलॉजी के अकॉर्डिंग, उसको अभी पूरी तरीके से मार्केट एडजस्ट कर रहा है। तो अगर आप देखेंगे क्या दी है कंपनी ने जानकारी, कंपनी ने बदलाव की जानकारी देते हुए कहा है श्रीराम फाइनेंस को 50 में शामिल किया गया है, यूपीएल को रिप्लेस किया गया है। इसका 6 माह का औसत फ्लोट कैप सबसे अधिक था। निफ्टी 50 के बदलाव निफ्टी 50 के इक्वल वेट इंडेक्स पर भी लागू होंगे। तो आप देख सकते हैं कि कई तरीके के चेंजेस यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं, मिड कैप, मल्टी कैप और इन तरीके के इंडेक्सेस पे। तो आप समझ सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट एक पर्टिकुलर ड्रास्टिक चेंज है जिसका इंपैक्ट आपको शनिवार तक देखने को मिलता रहेगा, क्योंकि अभी मार्केट इसको एडजस्ट करेगा, एक दिन में इसका इफेक्ट नहीं आ सकता। तो थोड़ा सा फोकस रखिएगा, थोड़ा सा कॉशियस रहिएगा और जल्दी देखिएगा कोई अच्छी अपडेट अगर आती है मार्केट के लिए तो मार्केट कहीं ना कहीं रिबाउंड भी करेगा। Thank you so much.